Hi, I am Shivani Agarwal and you are watching my YouTube expression Students Club. आज के वीडियो में हम C C S university के बी ए सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स के लिए सामान्य जागरूकता का पेपर लाए हैं। A010 इसका कोड है, 2016 का क्वेश्चन पेपर है और ये पहला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल में भारत का सबसे छोटा राज्य है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य गो, गोवा है। अगला प्रश्न है, भारत का सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश, सर्वाधिक जनसंख्या वाला प्रदेश, तो ये उत्तर प्रदेश है। भारत की सबसे लंबी नदी, ये गलत लगा हुआ है, लंबी नदी ब्रह्मपुत्रा है। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय रविंद्रनाथ टैगोर हैं। रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार मिला था साहित्य के क्षेत्र में गीतांजलि के लिए। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र वी एस आर सी कहाँ है? त्रिवेंद्रम में है। भारत में हरित क्रांति का जनक एम एस स्वामीनाथन थे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत में एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? देखिए, एक रुपए के नोट पर रिजर्व बैंक के गवर्नर के हस्ताक्षर नहीं होते हैं, सचिव वित्त मंत्रालय के हस्ताक्षर होते हैं, ये ध्यान रखिएगा, अलग है। भारत में योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होते हैं। यदि चंद्रमा उपग्रह है तो पृथ्वी ग्रह है। ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? दस मंडल हैं। और ऋग्वेद में दस सौ अट्ठाईस ऋचाएँ हैं। कौन सा रोग कीट के काटने से नहीं होता? तो देखिए, मलेरिया मच्छर के काटने से होता है, प्लेग जो है वो चूहों से फैलता है, काला अजर भी जो है वो किसी जीव जंतु से ही फैलता है, लेकिन बेरी बेरी एक ऐसा रोग है जो विटामिन बी की कमी से होता है। भाखड़ा नागल बांध किस नदी के तट पर स्थित है? ये प्रश्न कट गया है, मैं आपको बाद में बता दूंगी। दक्षिण भारत की सर्वाधिक प्राचीन भाषा तमिल है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में सातवां स्थान है। भारत का कुल क्षेत्रफल इतना है, बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। विश्व में सबसे बड़ा संविधान हमारा खुद का है। भारत का सबसे बड़ा लिखित संविधान भारत, मतलब विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान भारत का है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय यानी इग्नू की स्थापना सितंबर उन्नीस सौ पिचासी में हुई। बेबीलोन का झूलता हुआ बाग इराक में स्थित है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी। किसकी उपस्थिति से रक्त लाल रंग का होता है? तो रक्त का जो रंग लाल होता है वो हीमोग्लोबिन के कारण होता है। प्राचीन नगर तक्षशिला निम्न में से किसके बीच स्थित है? तो सिंधु और झेलम नदी के बीच स्थित है तक्षशिला, जहाँ तक्षशिला विश्वविद्यालय भी बहुत फेमस है। इलाहाबाद स्तंभ लेख किससे संबंधित हैं? तो समुद्रगुप्त से संबंधित हैं। अब्दुल हमीद लाहौरी की पुस्तक का नाम जो है पादशाह नामा है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड केनिंग थे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगे चलते हैं।
राजीव गांधी राष्ट्रीय युवा विकास संस्थान तमिलनाडु राज्य में स्थित है। नोबेल शांति पुरस्कार चयन समिति नॉर्वे में स्थित है। योग दर्शन के प्रतिपादक पतंजलि हैं। कौटिल्य किसके प्रधानमंत्री थे? कौटिल्य चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री थे। गौतम बुद्ध का जन्म कपिलवस्तु के लुम्बिनी में हुआ था। दिल्ली का प्रथम मुस्लिम शासक, प्रथम मुस्लिम शासक कुतुबुद्दीन ऐबक था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे। किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती? तो इनमें से जो मणिपुर है, इस राज्य की सीमा, मणिपुर की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती है। टिहरी बांध किस नदी पर है? भागीरथी नदी पर है। भारत में सर्वाधिक कोयले के भंडार झारखंड राज्य में पाए जाते हैं। राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है। जनसंख्या में सबसे घनत्व वाला राज्य, ज़्यादा घनत्व जो डेंसली पॉपुलेटेड है, वो पश्चिमी बंगाल है। भारत का संविधान पूर्ण रूप से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हुआ। और हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक अधिकार नहीं है? तो देखिए, संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है। उत्तरांचल के गठन के बाद उत्तर प्रदेश में कितनी विधानसभा क्षेत्र बचे हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 403 शब्द बुल तथा बियर किस व्यापार क्षेत्र से जुड़े हुए हैं? तो देखिए, बुल और बियर जो है शेयर मार्केट से जुड़े हुए हैं, शेयर बाजार से। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश में राज्य का राजस्व का प्रमुख स्रोत है? व्यापार कर जो है वो उत्तर प्रदेश में राजस्व का यानी टैक्स जो जहाँ से आता है वो व्यापार कर से आता है। तो भारत में कौन सा राज्य गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक है? उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा गेहूं उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। निम्नलिखित प्रदेशों में से कौन से प्रदेश में कॉफ़ी का सबसे अधिक उत्पादन होता है? कर्नाटक में सबसे अधिक उत्पादन होता है। दादा साहब फाल्के पुरस्कार भारत में सिनेमा के विकास के लिए दिया जाता है, सभी को पता होगा। प्रतिवर्ष तेरह फरवरी को महिला दिवस किसकी स्मृति में मनाया जाता है? देखिए, एक तो महिला दिवस अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस होता है जो आठ मार्च को होता है और।